भारत में लोकतंत्र है तो सबको अपने बयान देने का हक है, लेकिन आज का सवाल जो है वो बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। विपक्ष को तुष्टिकरण सूट करता है और bjp को ध्रुवीकरण सूट करता है, दोनों अपने हिसाब से बयान देते हैं।
आपके भी और bjp प्रवक्ता के भी दोनों के सवालों का जवाब मिल जाएगा अगर आप मेरे नेता श्री अखिलेश यादव जी का और इनके नेता माननीय मोदी जी का दोनों का भाषण अगर सुन लें। जब वो रैली में बोलते हैं, चुनाव प्रचार चल रहा है, दोनों के सारे भाषण यूट्यूब पे मौजूद हैं, कोई भी जाके यूट्यूब पे सुन सकता है। हमारे नेता अखिलेश यादव जी लगातार रोजगार का मुद्दा उठा रहे हैं, लगातार महंगाई, भ्रष्टाचार का मुद्दा उठा रहे हैं, जो पिछड़े वर्गों को आरक्षण में लूट हुई है उनके साथ उनको न्याय का मुद्दा उठा रहे हैं, किसान की एमएसपी की गारंटी का मुद्दा उठा रहे हैं, बहन बेटियों की सुरक्षा का मुद्दा उठा रहे हैं, देश के और प्रदेश के विकास का मुद्दा उठा रहे हैं।
जी, जी,
माननीय मोदी जी अपने भाषणों में क्या कह रहे हैं? ये अगर आपके पास 4 भैंस हैं तो भैंस छीन ले जाएंगे, मंगलसूत्र उतरवा लेंगे, जो अगर आपका 4 कमरे का मकान है 2 कमरे छीन लेंगे। अब तो बस ये कहना बाकी हो गया कि जिसके पास 4 बच्चे हैं 2 बच्चे Congress छीन ली जाएगी। मतलब मानसिक संतुलन उनका बिगड़ा है जो इस तरह की उलझुल बातें कर रहे हैं, या मानसिक संतुलन उस नेता का बिगड़ा है, उस पार्टी का बिगड़ा है जो जनता के अवाम के मुद्दे उठा रहा है।
जी, लेकिन नक्शा किसका बिगड़ा है?
और अगर
नक्शा किसका बिगड़ा है?
अमीश जी, अगर इस देश की सारी राजनीतिक पार्टियां जनता के असली मुद्दों पर वोट मांगने लगे तो ये देश बहुत सुंदर देश बन जाएगा।
जी
और अगर इस देश को भटकाने का प्रयास किया जाएगा, हिंदुओं को मुसलमानों से डराया जाएगा, सिखों को जैनों से डराया जाएगा, दलित को ब्राह्मण से डराया जाएगा, तो ये देश की इसका नक्शा बिगड़ता चला जाएगा।
अच्छा, अभी जो उत्तर दे दूं
ठीक है, इस देश का नक्शा बिगड़ जाएगा। एक सेकेंड, पहले एनडीए के दूसरे पार्टनर आ जाए।
जरूर, प्लीज प्लीज आप
सर, तो नक्शा कौन बिगाड़ रहा है देश का? अभी तक तो रामगोपाल जी ने बोला मंदिर का नक्शा ठीक नहीं है इसलिए मंदिर बेकार है।
इस बात को समझिए,
अब मैं पूछ रहा हूं, ये कह रहे हैं कि आप तो एनडीए जो है वो देश का नक्शा ही खराब कर रहे हैं।
कहीं ना कहीं ये जो छोटी मोटी Congress के सहयोगी पार्टियां हैं, ये Congress के तुष्टिकरण की सदस्य हैं। हम बिल्कुल सबका साथ सबके विकास में यकीन करने वाले एनडीए हैं, सामाजिक न्याय के साथ विकास करने वाला एनडीए है। अगर इस देश में किसी खास वर्ग को अगर आप टारगेट करके उसकी बात को दूसरे वर्ग के खिलाफ खड़ा करेंगे तो आप किसी न किसी का वोट मांग रहे हैं, तो एनडीए जवाब देगा उस पर। नरेंद्र मोदी की सरकार ने अगर आर्थिक आधार पर पिछड़े लोगों को 10% आरक्षण दिया तो क्या अल्पसंख्यक वर्ग उसका सदस्य नहीं बना?
जी
अगर स्वच्छता अभियान शुरू हुआ, यदि जो जितनी तरह की योजना है, क्या अल्पसंख्यकों को उसका लाभ नहीं मिला? मेरा प्रश्न यह है कि मैं ये मानता हूं कि ये समाजवादी पार्टी या राष्ट्रीय जनता दल मुसलमानों का भी कल्याण नहीं करती, क्योंकि सच्चर कमेटी का रिपोर्ट Congress 10 साल उस रिपोर्ट पर बैठी रही, बताया कि मुस्लिम वर्ग बहुत पिछड़ा है।
पॉइंट जी,
तो ये 55 सालों की सरकार रही, 10 साल यूपीए की सरकार रही, उसके बाद भी ये मुस्लिम वर्ग पिछड़ा कैसे छूट गया भाई?
आपने bjp के प्रवक्ता से पूछा कि भाई आप डेवलपमेंट की बात नहीं करते, विकास की बात नहीं करते, जॉब्स की बात नहीं करते, आप तो ध्रुवीकरण की बात करते हैं। तो हमारे प्रवक्ता मित्र जो भाजपा से आए हैं गौरव भाटिया जी, उन्होंने बोला नहीं, हमारी तो हर स्पीच में साहब हम तो पहले डेवलपमेंट की बात करते हैं, नौकरी की बात करते हैं, आप ही नहीं दिखाते हैं अमीश जी, आप ही दिखाते हैं कि ये ध्रुवीकरण करते हैं, ये तो करते हैं डेवलपमेंट की बात, ऐसा कह रहे हैं।
मैंने तो कहा ही नहीं, मैंने कहा ही नहीं। अरे आप चाइना का टीवी छोड़िए, भारत के चैनल देखना शुरू करिए।
नहीं नहीं, अब चाइना कहां से आ गया? मैं तो वो कह रहा
मैं
जी जी,
हूं, यानी
बता रहा हूं आपका ट्यूनिंग गलत है।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, अपनी बात को कंप्लीट करने 50
कि
हाँ करे करे,
सेकंड।
जब उत्तर नहीं है और एंकर ने और चैनल ने पकड़ा और पूछा सवाल कि डेवलपमेंट पे क्यों नहीं लाते हो, तो उल्टा मीडिया के ऊपर ही उन्होंने उंगली उठाई। पहली बात। दूसरी बात पे आते हैं, परिवारवाद। बृजभूषण शरण सिंह कौन है? उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से किसको टिकट मिला है? उनके सुपुत्र को मिला है, यानी कि बाप और बेटा या परिवार हुआ या नहीं? क्या क्वालिफिकेशन है बृजभूषण शरण सिंह जी की? बाहुबली हैं, एक बहुत अच्छा जमावड़ा इकट्ठा हुआ था उन लड़कियों का जो रेसलिंग करती थी, पीड़ित थी, जंतर मंतर पे हम भी गए थे, उनके बेटे को दिया गया। ये परिवारवाद है या नहीं है? कौन है वसुंधरा राजे के बेटे?
मैं उत्तर दे दूं,
क्या उनको टिकट मिला है कि नहीं मिला? 50 गिना दूंगा नाम आपको।
लेकिन गौरव भाटिया, जो बात विवेक जी को कई बातों से बहुत तकलीफ है।
मैं उत्तर दूंगा।
जी
देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे सपा के प्रवक्ता ने एक बात कही कि अखिलेश यादव का भाषण आपने सुना नहीं, और मैं आपको बताऊं कि वो सुनने लायक कुछ बोलते तो नहीं है, लेकिन मजबूरन हमें सुनना पड़ता है क्योंकि डिबेट में आना होता है। तो मैंने उनका वक्तव्य सुना और गलत हूं तो मेरे साथी हैं, मुझे तुरंत कहे गौरव भाटिया गलत बोल रहे हो। उन्होंने जब इनकी नेत्री ने कहा कि वोट जिहाद कर डालो, तो अखिलेश यादव के सामने amish devgan जैसा एक पत्रकार गया, उसने कहा ये क्या है? कह रहे जोश में बोल दिया होगा। अब बताओ, जोश में वोट जिहाद कर रहे हैं। अगर भारत के हिंदू जो बहुसंख्यक हैं इस तरह की मानसिकता रख लें तो सुपड़ा साफ हो जाएगा, एक सीट नहीं आएगी, याद रखना। दूसरी बात, और मैं फिर से कहूंगा, विरासत में गद्दी मिल सकती है, अखिलेश यादव को मिली थी, बुद्धि नहीं मिल सकती है, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है।
ठीक है, ठीक है गौरव जी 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 जी।
एक मिनट, एक मिनट प्लीज। इसीलिए दोबारा 2022 में जनता ने मोहर लगाई, योगी आदित्यनाथ जी को पुनः मुख्यमंत्री बना। अब
क्या अखिलेश जी ने जब वोट जिहाद के बारे में उनसे प्रश्न किया गया तो उन्होंने बोला कि वोट बढ़ाने की अपील थी, वोट जिहाद वोट बढ़ाने की अपील थी।
जोश में बोल दिया,
और रामगोपाल यादव साहब ने मंदिर के नक्शे के बारे में बोला ये तुष्टिकरण ही तो है। राजकुमार भाटी जी
अभी अभी हमने बतौलेबाजी का एक बहुत बड़ा उदाहरण देखा अभी थोड़ी देर पहले। बतौलेबाजी क्या होती है? शुरुआत की हमने अखिलेश यादव का भाषण सुना है, लेकिन अखिलेश यादव के भाषण की एक लाइन नहीं बोली मित्र ने।
बोली तो अगर ये गलत है फैक्ट चेक करिए ना,
नो नो नो, ये भाषण की लाइन थी, ये
आपके बीच में नहीं बोले।
फैक्ट चेक करिए अगर गलत।
भाषण की लाइन थी।
गौरव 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 आपके बीच में नहीं बोले, आपने 2.5 मिनट बोला, आप उनको 1 मिनट सुनेंगे,
अच्छा एक बात बताइए, ये मिस्टर बटोले को बताइए तो कि उन्हीं का वक्तव्य बता रहा हूं, उन्होंने कहा जोश में बोल दिया वोट जिहाद।
ठीक है, आपने उन्होंने सुना, allow him to respond.
हाँ तो बटोले जी को पता नहीं है।
Okay Rajkumar ji ठीक है,
जब आदमी घिरता है और जब आदमी पटरी से उतरता है और जब आदमी कमजोर पड़ता है तो चिल्लाता है बीच बीच में, वो दूसरे आदमी को बोलने नहीं देगा,
अखिलेश भैया गिर गए क्या? आजम खां की भैंस पे बैठ के घिरे हुए हैं लग रहा है।
ये ठीक नहीं है गौरव जी,
वो दूसरे
तो ये
मेरा निवेदन स्वीकार करें,
आदमी को बोलने नहीं देगा।
टॉपिक है, अगर इस तरह के देंगे कमेंट तो हम भी देंगे।
पर उसको उनको उनको अपनी बात रखने का तो अधिकार है। 1 मिनट,
तो ये आप बताइए कौन सा कमेंट है? बटोले तो हम कहें छोले खाएं अखिलेश यादव, आप छोले भटूरे पे चर्चा कराएंगे या वोट जिहाद पे कराएंगे?
चलिए चलिए ना ना चलिए, मेरा निवेदन है कि मेरे ऑडियंस को यहां पर जितने लोग बैठे हैं इनको छोले भटूरे बाद में खिलवा दीजिएगा।
हाँ हाँ
अभी अभी हम विषय पे बात कर लेते हैं।
चलिए,
मेरा तो यही निवेदन है भाई, ठीक है ना?
सब लोग जो जो छोले भटूरे खाना चाहते हैं हाथ खड़ा कर ले भाई। गौरव जी को पकड़िएगा इसके बाद। जी जी जी, ओके ओके राजकुमार भाटी।
बेशर्मी की कोई लिमिट होती है, लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनकी अनलिमिटेड होती है बेशर्मी।
अरे ये सब देखिए कमेंट, बेशर्मी वो कह रहे हैं जो कह रहे हैं लड़कों से गलती हो जाती है, लड़के हैं, ये रेप हुआ था तो आपके
ये नहीं बोलने देंगे, ये नहीं बोलने देंगे, ये
अच्छा
लीडर ने कहा था।
चिल्लाएंगे, लगातार
मैं
मत करिए व्यक्तिगत, देखिए
चिल्लाएंगे।
अच्छा मेरा निवेदन है 30 सेकेंड, 30 सेकेंड।
इस तरह की कोई टिप्पणी करेंगे मैं इनको याद दिलाऊंगा, आईना दिखाऊंगा, और इनको अपना चेहरा नहीं सर।
अरे अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट ये बोले, एक मिनट एक मिनट ये बोले, फिर उसके बाद आप बोलिएगा।
हाँ बस, तो कोई ऐसी टिप्पणी करेंगे बिल्कुल मैं उसी वक्त टोकूंगा।
मेरा निवेदन नहीं नहीं ठीक है, नहीं ये देखिए मेरा निवेदन है, एक सेकेंड।
आप लड़के हैं, लड़कों से गलती हो जाती है, कहा था कि नहीं कहा था बताइए, है वो नहीं बताएंगे।
लेकिन मैं अपने व्यूअर्स को कह रहा हूं, देखिए नहीं नहीं ये अब मैं पीसीआर को बोला, पीसीआर उसी का ऑडियो खोलो जिसको पास मैं माइक दूंगा, उसके बाद मैं आपको दूंगा गौरव जी।
और आप ये सुनिश्चित करिएगा कि कौन से शब्द बोले जा रहे हैं।
जी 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 ओके ओके, आप भी कोई पर्सनल अटैक नहीं, okay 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 okay.
बटोले वटोले करेंगे तो छोले भटूरे खिलाएंगे इनको यहीं पे।
Gaurav Rajkumar Bhati ji, तुष्टिकरण क्या आपकी पार्टी कर रही है, हाँ या ना?
ध्रुवी
जब लालू यादव कहते हैं मुसलमानों का रिजर्वेशन होना चाहिए, आरक्षण होना चाहिए, तो आप उससे सहमत है?
नहीं, वैसे तो तुष्टिकरण कोई नेगेटिव शब्द नहीं है, लेकिन मैं मान लेता हूं तुष्टिकरण।
जिहाद भी नेगेटिव शब्द नहीं है आपके अनुसार?
नहीं,
जेहाद भी नेगेटिव शब्द नहीं है, जेहाद नेगेटिव शब्द नहीं।
जी जी
देखो सुनिए, आप हिंदी उर्दू शब्दकोश उठा के उसका अर्थ ढूंढिए।
अब मैं बोलूं,
जिहाद कहते हैं न्याय युद्ध को, न्याय के लिए लड़ना।
न्याय युद्ध, धर्म युद्ध होता है, धर्म युद्ध, उनको ये भी नहीं।
अगर कोई, अब देखिए ये भाषा का अंतर होता है, हम हिंदी भाषी हैं,
चलिए
ठीक है, ठीक, ओके ओके okay okay
हम कहेंगे, हम चुनाव में कहेंगे भाइयों ये न्याय युद्ध है।
अच्छा मैं एक मिनट, गलत कह रहे हैं, एक मिनट अमीश
अब जो उर्दू भाषी है वो कहेंगे जिहाद है। केवल इतना फर्क है
okay
जी प्लीज, मैं
और कोई फर्क नहीं है।
okay okay, एक सेकंड, मैं ओके
गलत बोल रहे हैं आप।
देखिए,
गौरव भाटिया, गौरव भाटिया।
आप हिंदी के बड़े विद्वान हैं, ये मत करिए।
मैं इतना ही कहूंगा फिर से, तुम करो वोट जिहाद, जनता कर देगी तुमको बर्बाद।